नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उस पर आधारित मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया है दो ट्रेनें, एक 125 मीटर और दूसरी 375 मीटर लंबी समानांतर पटरियों पर विपरीत दिशाओं में क्रमशः इक्यासी किलोमीटर पर घंटा और तिरसठ किलोमीटर पर घंटा की चाल से चल रही है। उन्हें एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा? तो देखिए एक हमारा कंसेप्ट होता है कि जब कोई ट्रेन किसी दूसरे ट्रेन को पार करती है या किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है या किसी पुल को पार करती है, तो उस केस में ट्रेन जो है अपनी लंबाई प्लस की जिसे पार करती है उसकी लंबाई के बराबर दूरी चलती है। अब देखिए यहाँ ट्रेन जो है एक दूसरे को पार कर रही है, तो यहाँ दूरी क्या हो जाएगा, दोनों ट्रेन की लंबाई के बराबर दूरी हो जाएगा। यहाँ जो है दूरी क्या हो जाएगा, डिस्टेंस क्या हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा 125 मीटर प्लस का क्या हो जाएगा 375 मीटर। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे तो यहाँ से हमारा दूरी क्या निकल के आ जाएगा, हम इसे ऐड करेंगे 375 में अगर 25 ऐड करेंगे कितना हो जाएगा 400, प्लस का 100 कितना हो जाएगा 500 मीटर। यानी डिस्टेंस क्या निकल के आ गया, 500 मीटर निकल के आ गया। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दोनों का स्पीड दिया हुआ है और दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही है, तो यहाँ रिलेटिव स्पीड क्या होगा, यहाँ रिलेटिव स्पीड हमें समय निकालना है। तो देखिए हमें डिस्टेंस पता चल गया, अगर हमें स्पीड पता चल जाए तो हम समय निकाल सकते हैं। और यहाँ स्पीड क्या होगा, दोनों ट्रेन एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही है तो यहाँ रिलेटिव स्पीड दोनों का स्पीड ऐड हो जाएगा। हम यहाँ से रिलेटिव स्पीड निकालेंगे, हम यहाँ से रिलेटिव अगर स्पीड निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दोनों का स्पीड ऐड हो जाएगा। एक का स्पीड हमें क्या दिया हुआ है इक्यासी किलोमीटर पर घंटा, और दूसरे का हमें स्पीड क्या दिया हुआ है, दूसरे का हमें स्पीड दिया हुआ है तिरसठ किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे, हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक प्लस तीन कितना हो जाएगा चार, और आठ प्लस छः कितना हो जाएगा चौदह, एक सौ चौवालीस किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए डिस्टेंस हमारा मीटर में निकल के आया है और रिलेटिव स्पीड हमारा किलोमीटर पर घंटा में निकल के आया है, तो हम इसे भी मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेंगे। देखिए मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हम इसमें क्या करेंगे, 144 में हम गुना करेंगे पाँच बटा अठारह से। अब देखिए अठारह से 144 कितने बार में जाएगा, अठारह से 144 जो है आठ बार में जाएगा। यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से निकल के आ गया 40 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए हमारा स्पीड जो है मीटर पर सेकेंड में निकल के आ गया और डिस्टेंस हमें पता चल गया, तो हमें क्या निकालना था, समय निकालना था। तो हम यहाँ से समय निकाल सकते हैं। हम यहाँ से समय निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, समय निकालने के लिए हम दूरी में, समय निकालने के लिए हम दूरी में क्या करेंगे, स्पीड से भाग देंगे। दूरी क्या है 500 मीटर, दूरी क्या है 500 मीटर, और स्पीड हमारा क्या निकल गया 40 मीटर पर सेकेंड। स्पीड हमारा निकल गया है 40 मीटर, 40 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए एक जीरो से हमारा एक जीरो चला जाएगा, हम इसे अगर काटेंगे, पचास को अगर हम चार से काटेंगे तो ये कितने बार में जाएगा, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, हाथ में आ जाएगा दो, हाथ में क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। उसके बाद पॉइंट लगाएंगे, जीरो आएगा, यानी बीस बन गया, पांच बार में जाएगा। यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा निकल के आ गया बारह पॉइंट पाँच सेकेंड में एक दूसरे को पार कर लेगी। हमारा समय क्या निकल के आ गया, बारह पॉइंट पाँच सेकेंड। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर है तो घन का आयतन क्या है। हमें क्या निकालना है, घन का आयतन निकालना है। तो देखिए घन के आयतन निकालने के लिए हमें सबसे पहले घन की भुजा पता होना चाहिए। अब देखिए हम घन की भुजा कैसे निकाल सकते हैं। हमें क्वेश्चन में घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया हुआ है तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखिए घन के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, six A square. Six A square हमें किसके बराबर दिया हुआ है, तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर दिया हुआ है। तो हम यहाँ से ए निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हमारा ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, हम इसे छः से काटेंगे तो ये छः से कितने बार में जाएगा, चौंसठ बार में चला जाएगा। यहाँ से हमारा हो जाएगा ए स्क्वायर इक्वल टू चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ए हमारा क्या हो जाएगा, यानी दोनों साइड अगर हम वर्गमूल करेंगे तो हमारा ए निकल के आ जाएगा। ए क्या निकल के आ जाएगा, आठ सेंटीमीटर। ए हमारा क्या निकल के आ गया, आठ सेंटीमीटर। यानी घन का भुजा हमारा निकल के आ गया आठ सेंटीमीटर। और हमें क्या निकालना है, आयतन निकालना है। हमें क्या निकालना है, आयतन निकालना है। तो देखिए घन के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा का क्यूब। हमें क्या निकालना है, आयतन निकालना है। हमें आयतन निकालना है तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा क्यूब। हम यहाँ आठ का क्यूब करेंगे, आठ का क्यूब करेंगे, हमारा क्या हो जाएगा, आठ का क्यूब क्या होता है, पाँच सौ बारह। हमारा आंसर निकल के आ गया पाँच सौ बारह सेंटीमीटर क्यूब। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, पाँच सौ बारह सेंटीमीटर क्यूब। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो छात्र एक परीक्षा में बैठे, उनमें से एक ने दूसरी की तुलना में नौ अंक अधिक हासिल किए और उसके अंक उन दोनों के अंकों के योग का छप्पन प्रतिशत थे। उन दोनों ने कितने अंक प्राप्त किए। हमें क्या निकालना है, दोनों का अंक निकालना है। तो देखिए हमने मान लिया कि एक ने एक्स अंक प्राप्त किया, हमने मान लिया कि एक ने एक्स अंक प्राप्त किया और दूसरे ने इससे नौ ज्यादा यानी एक्स प्लस का नौ अंक प्राप्त किया। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दूसरे की तुलना में नौ अंक अधिक हासिल किए और उसके अंक उन दोनों के अंकों के योग का छप्पन प्रतिशत थे। यानी ये x plus नौ जो है, ये जो x plus नौ है, x plus नौ जो है उन दोनों के अंकों के योग यानी x plus x plus नौ के योग का छप्पन प्रतिशत है, छप्पन प्रतिशत है। तो देखिए हम यहां से क्या लिख सकते हैं, हम यहां से इसे लिख सकते हैं x plus नौ इक्वल टू ये हमारा क्या हो जाएगा two x, two x plus नौ गुने हमारा क्या हो जाएगा छप्पन बटा सौ हो जाएगा। देखिए हम इसे चार से काट लेंगे, चार से छप्पन जो है चौदह बार में जाएगा और ये कितने बार में जाएगा पच्चीस बार में। हम यहाँ से क्रॉस गुना कर लेते हैं, क्रॉस गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पच्चीस एक्स प्लस का, अगर हम पच्चीस में नौ से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस इक्वल टू, हम इसमें चौदह से गुना कर लेते हैं, चौदह से गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा अट्ठाईस एक्स प्लस हमारा क्या हो जाएगा चौदह में अगर नौ से गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक सौ छब्बीस। अब देखिए हम यहाँ से इसे क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से इस पच्चीस एक्स को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा। अट्ठाईस एक्स में से अगर हम पच्चीस एक्स माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा तीन एक्स हो जाएगा, तीन एक्स इक्वल टू, अब देखिए इस एक सौ छब्बीस को अगर हम इस साइड लेके आएंगे तो प्लस में है तो हमारा माइनस में हो जाएगा, यानी अगर हम दो सौ पच्चीस में से दो सौ पच्चीस में से अगर एक सौ छब्बीस माइनस करें तो हम इसमें से सबसे पहले एक सौ पच्चीस माइनस कर लेते हैं। एक सौ पच्चीस माइनस करेंगे तो हमारा क्या बच जाएगा सौ, और एक और माइनस करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा निन्यानवे, यानी थ्री एक्स किसके बराबर निकल के आ गया निन्यानवे के बराबर निकल के आ गया। एक्स हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा तैंतीस। अब देखिए एक्स का वैल्यू हमारा निकल के आ गया, यानी एक ने एक्स अंक प्राप्त किया था और दूसरे ने कितना प्राप्त किया था एक्स प्लस नौ, यानी दूसरा का अंक क्या हो जाएगा तैंतीस प्लस का नौ, तैंतीस में अगर हम नौ ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा बयालीस हो जाएगा, यानी एक ने तैंतीस अंक प्राप्त किए होंगे और दूसरे ने कितना प्राप्त किया होगा बयालीस अंक। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक हमारा सिंप्लीफिकेशन दिया हुआ है, हम इसे सॉल्व करते हैं। हम सबसे पहले क्या करते हैं, सभी जगह हम पॉइंट हटा लेते हैं। अब देखिए यहाँ जो है एक अंक के बाद हमें पॉइंट दिया हुआ है तो यहाँ क्या हो जाएगा बट्टे में हमारा एक जीरो आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा दो बटा दस डिवाइड, ये हमारा क्या है तीन अंक के बाद जो है पॉइंट लगा हुआ है, तो यहाँ अगर हम पॉइंट हटाएंगे तो बट्टे में हमारा तीन जीरो आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा पच्चीस बटा एक हजार हो जाएगा। उसके बाद हम इसे क्या लिख सकते हैं, ये हमारा जो है पॉइंट में नहीं है यानी उनचालीस है, प्लस यहाँ जो है दो अंक के बाद हमारा पॉइंट लगा हुआ है तो यहाँ बट्टे में दो जीरो आ जाएगा, ये हो जाएगा बानवे बटा सौ हो जाएगा। डिवाइड, यहाँ जो है एक अंक के बाद हमारा पॉइंट लगा हुआ है यानी एक जीरो आ जाएगा बट्टे में, यहाँ हो जाएगा दो बटा दस, यहाँ क्या हो जाएगा दो बटा दस गुने ये हमारा क्या है पाँच है, माइनस ये क्या है फोर पॉइंट नाइन, यानी एक अंक के बाद पॉइंट लगा हुआ है तो एक जो है जीरो आ जाएगा बट्टे में, ये हो जाएगा उनचास बटा दस डिवाइड, यहाँ जो है एक अंक के बाद हमारा पॉइंट लगा हुआ है तो यहाँ भी एक जो है जीरो आ जाएगा बट्टे में। अब देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, बोर्ड मास में हम सबसे पहले डिवाइड का काम करते हैं, उसके बाद हम मल्टीप्लाई का काम करते हैं, यानी सबसे पहले हम डिवाइड का काम करेंगे। अब देखिए हम इसे लिख सकते हैं दो बटा दस गुने, ये अगर डिवाइड में है तो ये हमारा उलट जाएगा, यानी ये हो जाएगा एक हज़ार बटा हमारा क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, प्लस हमारा क्या है उनचालीस प्लस बानवे बटा सौ ये हमारा डिवाइड में है, यानी हम इसे अगर मल्टीप्लाई में करेंगे तो ये पलट जाएगा, ये हो जाएगा दस बटा दो हो जाएगा गुने पाँच माइनस उनचास बटा दस, ये हमारा डिवाइड में है, अगर मल्टीप्लाई में करेंगे तो ये हमारा पलट जाएगा, ये हो जाएगा दस बटा सात। अब देखिए हम यहाँ से एक जीरो से एक जीरो काट सकते हैं। अगर हम इस सौ को पच्चीस से काटेंगे तो ये चार बार में जाएगा। उसके बाद हम यहाँ से एक जीरो से एक जीरो काट सकते हैं। उसके बाद उसके बाद हम और क्या काट सकते हैं, अगर हम इसे हम इसे अगर चार से काटें, हम इसे पहले दो से काट लेते हैं। दो से अगर काटेंगे तो ये दो से कितने बार में जाएगा, दो से चार बार में, हाथ में एक बारह छः बार में, छियालीस बार में जाएगा। उसके बाद हम इस पाँच से दस को काट सकते हैं, ये दो बार में जाएगा। इस दो से छियालीस को काटेंगे तो ये तेईस बार में जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से जीरो से जीरो काट सकते हैं, इस सात से उनचास को काटेंगे तो सात बार में जाएगा। यहाँ से हमारा क्या बच गया, यहाँ से हमारा बच गया दो गुने चार, यानी ये क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, प्लस हमारा क्या हो गया उनचालीस, प्लस क्या हो जाएगा, यहाँ हमारा क्या है तेईस, यहाँ क्या है तेईस है, यहाँ हमारा तेईस है। उसके बाद यहाँ क्या है हमारा, यहाँ जो है सात है, माइनस सात है। अब देखिए हम यहाँ से हम यहाँ से इसे ऐड करेंगे, हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा उनचालीस, उनचालीस एक चालीस, चालीस और बाईस कितना हो जाएगा, चालीस और बाईस हो जाएगा हमारा बासठ, बासठ बासठ और आठ कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर में से हम सात माइनस करेंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, तिरसठ निकल के आ जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तिरसठ निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक स्कूल में लड़कियों और लड़कों का औसत भार 30 केजी और 36 केजी है। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की दुगुनी है तो स्कूल में सभी विद्यार्थी का औसत भार कितना होगा। हमें क्या निकालना है, सभी विद्यार्थी का औसत भार निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में हमें क्वेश्चन में लड़की का हमें औसत भार दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में लड़की का औसत भार कितना दिया हुआ है, तीस केजी दिया हुआ है। दूसरा हमें क्या दिया हुआ है, हमें दूसरा जो है लड़का का औसत भार दिया हुआ है, हमें लड़का का औसत भार क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, लड़का का हमें औसत भार दिया हुआ है छत्तीस केजी, लड़का का हमें औसत भार क्या दिया हुआ है छत्तीस केजी। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की दुगुनी है, यानी हम यहाँ से संख्या का रेशियो निकाल सकते हैं, हम यहाँ से संख्या का रेशियो निकालेंगे, यानी लड़की इस टू लड़का का अगर हम रेशियो निकालेंगे तो यहाँ से रेशियो हमारा क्या हो जाएगा टू इस टू वन। हमें क्वेश्चन में दिया है कि लड़की की जो संख्या है लड़का की संख्या की दुगुना है। तो देखिए हमें रेशियो संख्या का पता है, हमें संख्या का रेशियो पता है, लड़की का हमें औसत भार पता है, लड़का का हमें औसत भार पता है, और हमें निकालना है पूरे विद्यार्थी का हमें औसत भार निकालना है। अगर देखिए हमें पूरे विद्यार्थी का औसत भार पता होता और हम वहां एलिगेशन लगाते तो नीचे हमारा जो रेशियो प्राप्त होता, रेशियो किसका प्राप्त होता, संख्या का रेशियो प्राप्त होता, और संख्या का रेशियो हमें पता है, संख्या का हमें रेशियो पता है। अब देखिए हमें जो है लड़की का औसत भार पता है, लड़की का औसत भार पता है, लड़का का हमें औसत भार पता है, लड़का का औसत भार कितना है 36 केजी। और हमें जो है पूरे विद्यार्थी का औसत भार निकालना है और हमें संख्या का रेशियो पता है, संख्या का रेशियो क्या है टू is to one. अब देखिए एलिगेशन में जो यहाँ बीच में संख्या होती है एक से बड़ी होती है और एक से छोटी होती है, यानी यहाँ जो संख्या होगी वो 30 से बड़ी होगी और 36 से छोटी होगी, यानी 31, 32, 33, 34 और 35 में से कोई एक संख्या हमारा यहाँ हो सकता है। अब देखिए हम यहाँ संख्या सोच ले या हम यहाँ एक्स रख के बना ले या हमें ऑप्शन दिया रहेगा तो हम वहाँ ऑप्शन से भी सोच सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ क्या रखें कि हम उसमें से अगर हम यहाँ क्या रखें ये 36 से छोटा होगा, कि यहाँ क्या रखें कि हम 36 में से माइनस करें तो हमारा दो निकल के आ जाए। तो देखिए अगर हम यहाँ चौंतीस रख लें, हम यहाँ अगर चौंतीस रख लें तो चौंतीस रखेंगे तो छत्तीस में से चौंतीस माइनस करेंगे हमारा क्या निकल के आएगा, दो निकल के आएगा। और यहाँ क्या हमारा चौंतीस है, अगर चौंतीस में से हम तीस माइनस करेंगे तो हमारा क्या निकल के आएगा, चार निकल के आएगा। यानी यहाँ हो जाएगा टू is to four. वहां से हमारा रेशियो क्या निकल के आ जाएगा, वहां से हमारा रेशियो निकल के आ जाएगा वन is to to. यानी हम यहाँ चौंतीस नहीं रख सकते हैं, हम यहाँ चौंतीस नहीं रख सकते हैं। अब देखिए चौंतीस नहीं रख सकते हैं, हम यहाँ पैंतीस नहीं रख सकते हैं, पैंतीस भी नहीं रख सकते हैं। उसके बाद हम अगर तैंतीस रखेंगे तो तैंतीस रखेंगे तो यहाँ तीन आ जाएगा, यानी हम तैंतीस भी नहीं रख सकते हैं। हम यहाँ एक बार बत्तीस रख के देखते हैं। देखिए हम यहाँ अगर बत्तीस रखेंगे, हम यहाँ अगर बत्तीस रखेंगे तो बत्तीस में से छत्तीस में से अगर बत्तीस माइनस करेंगे तो हमारा क्या निकल के आएगा, चार निकल के आएगा। और यहाँ अगर हम बत्तीस में से तीस माइनस करेंगे तो क्या निकल के आएगा, दो निकल के आएगा। यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से निकल के आ जाएगा चार निकल के आ जाएगा और दो निकल के आ जाएगा। यानी हम इसे अगर दो से काटेंगे तो हमारा रेशियो क्या निकल के आएगा, टू is to one निकल के आ जाएगा। यानी पूरे विद्यार्थी का औसत भार कितना हो सकता है, पूरे विद्यार्थी का औसत भार बत्तीस केजी हो सकता है। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बत्तीस केजी निकल के आ गया। देखिए अगर ऐसे ना समझ में आए तो हम यहाँ एक्स रख के भी बना सकते हैं। हम एक्स रखेंगे, ये जो होगा एक्स, ये छत्तीस से क्या होगा, छोटा होगा, यानी हम छत्तीस में से एक्स माइनस करेंगे तो किसके बराबर निकल के आएगा, दो यूनिट के बराबर। और यहाँ जो एक्स होगा वो तीस से बड़ा होगा, यानी हम इस एक्स में से तीस माइनस करेंगे तो किसके बराबर निकल के आएगा, एक यूनिट के बराबर। यानी यहाँ से जो हमारा रेशियो निकल के आएगा इस रेशियो के बराबर होगा, तो हम वहां से एक्स का मान निकाल सकते हैं और यहाँ सोच के भी हम बना सकते हैं। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक आर्मी के भर्ती प्रक्रिया में चयनित और अचयनित का अनुपात थ्री is to one था। यदि अस्सी कम ने आवेदन किया होता और चालीस कम चयनित होते तो चयनित और अचयनित का अनुपात फोर is to one होता। कितने उम्मीदवार ने प्रक्रिया के लिए आवेदन किया था? अब देखिए हमें क्वेश्चन में हमें क्वेश्चन में सिलेक्टेड और रिजेक्टेड का हमें रेशियो दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में सिलेक्टेड हमें क्वेश्चन में सिलेक्टेड और रिजेक्टेड का हमें रेशियो दिया हुआ है। सिलेक्टेड और रिजेक्टेड का रेशियो हमें कितना दिया हुआ है, थ्री is to one दिया हुआ है। और यह रेशियो जो है फोर is to one हो जा रहा है। यह ratio four is to one हो जा रहा है। फोर is to one कब हो रहा है, जब अस्सी कम ने आवेदन किया होता और चालीस कम जो है चयनित होते। अब देखिए हमने मान लिया कि पहले जो है तीन यूनिट सिलेक्ट हो रहे थे और एक यूनिट रिजेक्ट हो रहे थे, यानी यहाँ टोटल संख्या क्या हो जाएगा, टोटल जो है आवेदक का संख्या क्या हो जाएगा, तीन प्लस एक कितना हो जाएगा, चार यूनिट। और बाद में जो है चार यूनिट सिलेक्ट होने लगे और एक यूनिट जो है रिजेक्ट होने लगे, यानी यहाँ आवेदक का टोटल संख्या क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। यह रेशियो कब हो रहा था, यह रेशियो कब हो रहा था, जब अस्सी कम ने, जब अस्सी कम ने आवेदन किया होता और चालीस कम जो है, जब जो है चालीस कम जो है पास होते तो यह रेशियो क्या हो जाता, फोर is to one हो जाता। तो देखिए हम यहाँ से इसे क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं सिलेक्टेड और हम यहाँ से टोटल का रेशियो ले लेते हैं। देखिए पहले जो है तीन यूनिट सेलेक्ट हो रहे थे, कितने में से, चार यूनिट में से, और बाद में जो है चार यूनिट सेलेक्ट होने लगे, कितने में से, पांच में से। यह रेशियो कब हो रहा था, जब चालीस कम जो है सेलेक्ट होते और अस्सी कम जो है आवेदन किए होते। अब देखिए हम यहाँ से क्रॉस प्रोडक्ट लगा सकते हैं, हम इसमें इससे गुना करेंगे, इसमें इससे गुना करेंगे, बड़े में से हम छोटे को माइनस करेंगे, उसके बाद हम इससे इसमें गुना करेंगे, इससे इसमें गुना करेंगे और बड़े में से छोटे को माइनस करेंगे, ये दोनों हमारा आपस में बराबर निकल के आएगा। अब देखिए हम यहाँ गुना करेंगे, अगर तीन से अगर पाँच में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा पंद्रह, और चार से चार में गुना करेंगे क्या हो जाएगा सोलह, यानी हम यहाँ सोलह माइनस पंद्रह करेंगे, ये किसके बराबर हो जाएगा, हम यहाँ गुना करेंगे तो ये हमारा क्या है माइनस का चालीस है, माइनस का चालीस में अगर पाँच से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का दो सौ हो जाएगा, और ये हमारा क्या हो जाएगा माइनस का तीन सौ बीस हो जाएगा। माइनस के तीन सौ बीस से माइनस का दो सौ जो है बड़ा है, यानी हम माइनस के दो सौ में से, माइनस के दो सौ में से हम माइनस करेंगे माइनस का तीन सौ बीस, यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, ये हमारा माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तीन सौ बीस में से अगर हम दो सौ माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा एक सौ बीस निकल के आ जाएगा। अब देखिए एक यूनिट हमारा क्या निकल के आ गया एक सौ बीस निकल के आ गया, और हमें जो है आवेदक का संख्या निकालना था। आवेदक कितना थे पहले टोटल चार यूनिट, यानी हमें चार यूनिट का वैल्यू चाहिए। एक यूनिट का वैल्यू क्या है एक सौ बीस, तो चार यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ अस्सी, यानी टोटल आवेदक का संख्या पहले क्या होगा चार सौ अस्सी होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है निम्न संख्याओं में से कौन सी संख्या निन्यानवे से पूरी तरह विभाज्य है। हमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। अब देखिए कोई भी संख्या निन्यानवे से अगर विभाजित है, कोई भी संख्या अगर निन्यानवे से विभाजित है, इसका मतलब क्या हुआ कि वह संख्या ग्यारह से और नौ से विभाजित होगी। कोई भी संख्या अगर निन्यानवे से विभाजित है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वह संख्या ग्यारह और नौ से विभाजित होगी।
तो हम सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि कौन सी संख्या हमारी नौ से विभाजित है। तो देखिए नौ से विभाज्यता का नियम क्या होता है कि अगर संख्या के अंकों का योग अगर नौ से विभाजित है तो वह हमारी संख्या नौ से विभाजित होगी। तो देखिए हम यहाँ चेक कर लेते हैं, ये पाँच प्लस सात कितना हो जाएगा बारह, बारह प्लस सात कितना हो जाएगा, बारह प्लस सात उन्नीस, उन्नीस और एक कितना हो जाएगा बीस, बीस सात कितना हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस जो है नौ से विभाजित होगा, यानी यह संख्या हमारी नौ से विभाजित होने वाली है। अब देखिए हम यहाँ चेक करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पाँच प्लस सात बारह, बारह छः अठारह, अठारह और दो कितना हो जाएगा बीस, बीस सात सत्ताईस, ये भी हमारा सत्ताईस है, यानी ये भी संख्या हमारी नौ से विभाजित होने वाली है। यहाँ हमारा क्या हो जाएगा दस एक ग्यारह, ग्यारह और छः कितना हो जाएगा, ग्यारह और छः हो जाएगा सत्रह, और सत्रह और दो कितना हो जाएगा उन्नीस, यानी उन्नीस जो है नौ से विभाजित नहीं होगा, यानी ये संख्या हमारी नौ से विभाजित नहीं होगी। अब देखिए यहाँ हम देख लेते हैं पाँच प्लस छः कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह और नौ कितना हो जाएगा, ग्यारह और नौ हो जाएगा ग्यारह नौ बीस, बीस और आठ कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो कितना हो जाएगा तीस, तीस जो है नौ से विभाजित नहीं होगा, यानी ये संख्या नौ से विभाजित नहीं होगी। अब देखिए दो ऑप्शन हमारा छट गया, दो ऑप्शन बच गया। अब हम चेक करेंगे कौन सी संख्या हमारी ग्यारह से विभाजित हो रही है इन दोनों में से। तो देखिए ग्यारह से विभाजित होने के लिए हम क्या करते हैं, यह हमारा संख्या क्या है संतावन इकहत्तर सात। तो देखिए हम क्या करते हैं ग्यारह से विभाजित होने के लिए हम देखिए एक छोड़ के एक को ऐड करते हैं, उसके बाद जो बच गया उसको हम ऐड करेंगे और इन दोनों का डिफरेंस हम देखेंगे कि डिफरेंस या तो हमारा जीरो आना चाहिए या हमारा ग्यारह आना चाहिए। तो यहाँ हम करेंगे पाँच प्लस सात कितना हो जाएगा बारह, बारह और सात कितना हो जाएगा, बारह और सात हो जाएगा उन्नीस। यहाँ हम करेंगे सात प्लस एक कितना हो जाएगा आठ, यानी हम इसमें से आठ माइनस करेंगे हमारा क्या निकल के आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह निकल के आ गया, यानी ग्यारह जो है ग्यारह से डिविजिबल है, तो ये संख्या भी हमारी ग्यारह से डिविजिबल होगी, यानी हमारा ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। हम इसे भी चेक कर लेते हैं कि ये तो ग्यारह से कहीं विभाजित नहीं हो रहा है। अब देखिए हमारा यहाँ क्या दिया हुआ है संतावन बासठ सात, तो हम यहाँ एक छोड़ के एक को ऐड करेंगे, पाँच प्लस छः कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह प्लस सात कितना हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह माइनस हम क्या करेंगे सात प्लस दो, सात प्लस दो कितना हो जाएगा नौ, अट्ठारह में से नौ माइनस करेंगे हमारा क्या निकल के आ जाएगा नौ। अब देखिए नौ निकल के आ गया, नौ ग्यारह से विभाजित नहीं होगा, यानी ये संख्या जो होगी ग्यारह से विभाजित नहीं होगी, यानी हमारा आंसर कौन आ गया, आंसर ऑप्शन नंबर ए आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया थ्री पॉइंट टू घंटों में दो सौ सोलह किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए मीटर पर सेकंड में कार की औसत गति कितनी होनी चाहिए। हमें क्या निकालना है, कार की औसत गति मीटर पर सेकंड में निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दूरी दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दूरी दिया हुआ है, हमें दूरी कितना दिया हुआ है दो सौ सोलह किलोमीटर दिया हुआ है, और हमें क्या दिया हुआ है, हमें समय दिया हुआ है, हमें समय कितना दिया हुआ है थ्री पॉइंट टू घंटा दिया हुआ है। तो हम यहाँ से स्पीड निकाल सकते हैं। हम स्पीड निकालने के लिए क्या करते हैं, दूरी में हम समय से भाग देते हैं। यहाँ से हमारा स्पीड निकल के आ जाएगा दो सौ सोलह बटा क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट टू हो जाएगा।
अब देखिए यहां से जो हमारा स्पीड निकल के आएगा किलोमीटर पर घंटा में निकल के आएगा, लेकिन हमसे जो स्पीड पूछ रहा है मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है। तो देखिए मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हम इसमें क्या करेंगे, पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे। हम इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए दो सौ सोलह बटा थ्री पॉइंट टू में हम गुना करेंगे पाँच बटा अठारह से। देखिए ये अठारह से कितने बार में जाएगा, ये अठारह से चला जाएगा, ये अठारह से बारह बार में चला जाएगा दो सौ सोलह। उसके बाद हम इसे अगर काटेंगे, हम यहाँ से पॉइंट हटा लेते हैं, पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो हमारा चला जाएगा। हम इसे चार से काटेंगे तो ये चार से बारह तीन बार में जाएगा और बत्तीस कितने बार में जाएगा, आठ बार में। यहाँ से हमारा निकल के आ जाएगा तीन गुने पचास बटा हमारा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। हम इसे दो से काट सकते हैं, दो से ये पच्चीस बार में जाएगा और ये दो से कितने बार में जाएगा, चार बार में। यहाँ से हमारा निकल के आ गया पचहत्तर बटा चार मीटर पर सेकेंड, पचहत्तर बटा चार मीटर पर सेकेंड। देखिए हम इसे पॉइंट में चेंज कर लेते हैं, हम इसे पॉइंट में चेंज करेंगे तो ये चार से एक बार में जाएगा, हाथ में तीन पैंतीस, आठ बार में जाएगा बत्तीस यानी हाथ में तीन आ जाएगा, पॉइंट लगाएंगे जीरो तीस, सात बार में जाएगा, सात बार में अट्ठाईस दो आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, फिर पाँच बार में जाएगा। यानी यहाँ से हमारा मीटर पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में हमारा स्पीड क्या निकल के आ गया, अट्ठारह point seven five metre per second. चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया नौ क्रमबद्ध विषम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, यदि इन नौ विषम संख्याओं की पिछली और अगली विषम संख्या को भी शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। हमसे नया औसत पूछ रहा है, तो देखिए पहले हमें औसत क्या दिया हुआ है, हमें नौ विषम संख्या का औसत सत्ताईस दिया हुआ है और हमसे क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक अगली और पिछली विषम संख्या को शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो देखिए नया औसत भी हमारा सत्ताईस ही रहेगा, औसत में हमारा कोई चेंज नहीं होगा। देखिए कभी भी अगर हमें लगातार विषम संख्या दिया हो, लगातार सम संख्या दिया हो, लगातार हमारा प्राकृतिक संख्या दिया हो और हमसे वहां औसत पूछ रहा हो तो हमारा औसत क्या होगा, जो बीचों बीच संख्या आएगी वही हमारा क्या होगा, औसत होगा। अब देखिए यहाँ हमें नौ विषम संख्या दिया हुआ है, यहाँ हमें जो है नौ विषम संख्या दिया हुआ है, यहाँ हमें नौ विषम संख्या दिया हुआ है, यहाँ जो है हमें नौ विषम संख्या दिया हुआ है। तो यहाँ जो औसत होगा, जो बीचों बीच हमारी संख्या होगी वही औसत होगा, यानी चार संख्या हम इस साइड से छोड़ेंगे और चार संख्या इस साइड से, यानी यहाँ जो बीचों बीच हमारी संख्या होगी वही हमारा क्या होगा, औसत होगा। और हमें औसत क्वेश्चन में क्या दिया, सत्ताईस दिया हुआ है, हमें औसत क्या दिया, सत्ताईस दिया है। और हमसे आगे क्या बोला है कि एक अगली विषम संख्या और एक पिछली विषम संख्या को शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा, यानी अब संख्या टोटल कितना हो गया, पहले नौ संख्या था, अब दो संख्या हमने शामिल कर लिया, यानी टोटल संख्या कितना हो गया, ग्यारह। यानी जो बीचों बीच संख्या होगी वही हमारा क्या होगा, औसत होगा। यानी पांच संख्या हम इस साइड से छोड़ेंगे और पांच संख्या हम इस साइड से छोड़ेंगे, यानी बीच में हमारी संख्या क्या आएगी, जो पहले आ रही थी वही, यानी हमारा औसत क्या होगा, जो पहले औसत था वही हमारा अभी भी औसत होगा, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि a plus five into eight divide two square into eleven equal to one thirty four तो ए का मान क्या है। हमसे क्या पूछ रहा है, ए का मान पूछ रहा है। देखिए मैं इक्वेशन क्या दिया हुआ है, हमें इक्वेशन दिया हुआ है a plus A plus five into eight divide two का square into eleven equal to one thirty four. देखिए हम यहाँ से इसे क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं, हम यहाँ से इसे क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ए प्लस ये हमारा क्या है टू का स्क्वायर, यानी टू का स्क्वायर करेंगे क्या हो जाएगा चार, चार से अगर हम आठ में भाग देंगे तो ये कितने बार में जाएगा दो बार में, दो से अगर हम पाँच में गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, इंटू हमारा क्या है इलेवन इक्वल टू क्या है वन थर्टी फोर। यहाँ से हमारा हो जाएगा ए प्लस हम दस से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ दस इक्वल टू कितना हो जाएगा एक सौ चौंतीस। हम अगर इस एक सौ दस को अगर उस साइड लेके जाएंगे तो प्लस में है तो हमारा क्या हो जाएगा माइनस में, यानी ये हो जाएगा ए इक्वल टू एक सौ चौंतीस माइनस का क्या हो जाएगा एक सौ दस। यहाँ से हमारा ए इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से हमारा ए इक्वल टू निकल के आ जाएगा चौबीस। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया चौबीस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।